नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का आज के इस वीडियो में, जहां पे Nifty, Bank Nifty और मार्केट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। Nifty अभी तक एक अच्छी मजबूती पकड़ के रखा हुआ है, ऊपरी लेवल से थोड़ा सा दबाव दिखा रहा है, लेकिन अभी तक कोई बड़े संकेत मिले नहीं है जिसको देखते हुए ऐसा लगता है कि Nifty में यहां से अच्छा करेक्शन आएगा। तो फिलहाल सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को देखते हैं। 19,250, 19,300, 19,250, 19,300 ये Nifty में नीचे में इमीडिएट सपोर्ट लेवल है। ऊपर में जो रेजिस्टेंस का काम कर रहा है वो है 19,500। 19,500 के लेवल टूटने के बाद 20,000 के पार Nifty आने वाले समय में देखने को मिलेगा। तेजी तो जारी रहेगी, बीच बीच में छोटे मोटे डिप, छोटे मोटे करेक्शन आएंगे। 19,250, 19,300 का लेवल टूटा तो 300 से 400 पॉइंट का डिप सडन शार्प और 2-3 दिनों में Nifty में देखने को मिल सकता है। यानी नीचे में 19,000 और 18,800 तक के लेवल एक बार कभी भी आने वाले दिनों में टेस्ट हो सकते हैं। ऐसा कोई भी डिप आता है तो उसमें आपको खरीदारी करना है, एग्जिस्टिंग पोजीशंस होल्ड रख के चलना है और प्रिपेयर रहना है कि 300 से 500 पॉइंट का डिप देखने को मिलेगा। 19,500 का लेवल टूटने के बाद उसके ऊपर क्लोजिंग मिलने के बाद एक अच्छी तेजी का मूव ऊपर की तरफ बनेगा जिसमें 20,000 के पार Nifty देखने को मिलेगा। तो ये लेवल्स को ध्यान में रखें और अकॉर्डिंगली ट्रेड करें। Bank Nifty 45,000 के आसपास ट्रेड कर रहा है। 500 से 700 पॉइंट का मूव, डाउनवर्ड मूव कभी भी Bank Nifty में आने वाले कुछ दिनों में देखने को मिल सकता है, जिसमें 44,500 से लेके 44,300 तक के लेवल Bank Nifty में नीचे की तरफ देखने को मिलेंगे। ऊपर में 45,500, 45,500 के लेवल जैसे ही ब्रेक होंगे तो 46,000 से लेके 46,500 तक के लेवल, 46,000 से लेके 46,500 तक के लेवल आने वाले दिनों में Bank Nifty में ऊपर की तरफ देखने को मिल सकते हैं। फार्मा सेक्टर के अंदर सन फार्मा charts के ऊपर अच्छा दिख रहा है। जिन्होंने सन फार्मा में पोजीशंस बनाए वो लोग होल्ड करें और, और, और आने वाले दिनों में और ऊपर का मूव सन फार्मा में देखने को मिलेगा। एफएमसीजी सेक्टर पूरा अच्छा दिख रहा है। Hindustan Unilever, Colpal, Tata consumer, Dabur, Marico, इन सब स्टॉक्स के अंदर एक अच्छा मूव ऊपर की तरफ देखने को मिलना चाहिए। सेक्टर्स, सेक्टर और ये स्टॉक तेजी के अंदर में है, तो इन स्टॉक्स में आप लोगों को लॉन्ग पोजीशंस होल्ड करके चलना है। कोई भी डिप आता है तो आपको खरीदारी करना है। Banking stocks, financial stocks, cement sector, इनमें थोड़ा सा दबाव 2-4 दिनों के अंदर देखने को मिल सकता है। 3 से 5% का करेक्शन प्रेजेंट लेवल से इन स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। ऐसा कोई भी करेक्शन आता है तो लोअर लेवल पे आप लोगों को खरीदारी करना है। आ, तो थोड़ा सा 2-5 दिनों में एक डाइसी, एक साइडवेज मूव और थोड़ा सा करेक्टिव मूव देखने को मिल सकता है। एक्सिस बैंक में थोड़ा सा वीकनेस है, थोड़ा सा दबाव है। मेरे को ऐसा लगता है कि एक्सिस बैंक के अंदर यहां से करेक्शन देखने को मिल सकता है, जिसमें नीचे में 920 रुपए, 910 रुपए तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं।
तो आप लोगों को थोड़ा सा कॉशियस रहना है इस हफ्ते। आने वाले चार से पाँच दिनों के अंदर थोड़ा सा साइडवेज और करेक्टिव मूव इंडेक्स और स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। ऐसा कोई भी डिप आता है तो पोजिशनल तौर पे आप खरीदारी कर सकते हैं। एल एन टी एक काउंटर हम कंटिन्यूसली रिकमेंड करते हुए आ रहे हैं। एल एन टी charts के ऊपर मजबूत है अभी भी। इसके अंदर पच्चीस सौ का लेवल टूटने के बाद सत्ताईस सौ रुपए तक का मूव आने वाले समय में एल एन टी में ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा। कोई भी डिप अगर तेईस सौ पचास तक नीचे में आता है तो इसमें आप लोगों को खरीदारी करना है। छोटे मझोले banking stocks, Jammu and Kashmir bank, bank of Maharashtra, ये मुझे charts के ऊपर अच्छे दिखते हैं। कोई भी डिप आता है तो इसके अंदर आप खरीदारी करें। एमआरपीएल के अंदर ऑलरेडी एक अच्छा मूव आ चुका है, लेकिन अगर कोई भी डिप आता है तो एमआरपीएल में आप खरीदारी कर सकते हैं। हुडको charts के ऊपर अच्छा दिख रहा है, हुडको में अगर कोई भी डिप आता है तो आप खरीदारी कर सकते हैं। एग्जिस्टिंग पोजीशंस होल्ड रख के चल सकते हैं। बहुत सारे स्टॉक्स के बारे में डिस्कशन किया है, बहुत सारे सेक्टर्स के ऊपर भी डिस्कशन हो चुका है, इंडेक्स के ऊपर भी डिस्कशन हो चुका है। तो वीडियो में जो मैंने लेवल्स दिए उसको क्लियरली ध्यान में रखें, लेवल्स के अकॉर्डिंग काम करें, स्टॉप लॉस के साथ काम करें। मार्केट्स में पिछले पांच दिनों में वन वे मूव देखने को मिला है तो वॉलेटिलिटी थोड़ी सी देखने को मिलेगी और करेक्शन के लिए तैयार रहे। आज की वीडियो में इतना ही। सुनने के लिए, देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।